भारत और पाकिस्तान के बीच चल रहे गंभीर हालात के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों सेनाओं के जवानों की जाबाजी और पराक्रम को सलाम किया था, जबकि भारत की प्रगति को और जोश से आगे बढ़ाने की जनता को अपील भी की थी।
सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा, मैं देश नहीं रुकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा।
भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा पर कई दिनों से तनाव बढ़ गया है। पहले 14 फरवरी को आतंकी हमले में भारत के 40 जवान शहीद हुए, जिसके बाद भारत की वायुसेना ने पाकिस्तान की सीमा में घुस के आतंकी कैंपों का सफाया किया, जिसके बाद बौखलाए पाकिस्तान की ओर से हवाई और जुबानी कई प्रतिक्रिया दी गई। वहीं आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आज पूरा देश एक है और हमारे जवानों के साथ खड़ा है। देश का जवान आज सीमा पे और सीमा के पार भी अपना पराक्रम दिखा रहा है।
देश का वीर जवान सीमा पर और सीमा के पार भी अपना पराक्रम दिखा रहा है। पूरा देश आज एक है और हमारे जवानों के साथ खड़ा है। दुनिया हमारे कलेक्टिव will को देख रही है। हमारी सेनाओं के सामर्थ्य पर हमें भरोसा है।
वहीं भारत के सैन्य जवाबों से डरे पाकिस्तान ने बातचीत से मसले हल करने की पेशकश भी कर दी है।
कि जब हम तैयार बैठे हैं, हमने आपको कहा कि जो आपकी पुलवामा की जो ट्रेजेडी हुई, उसके जो आपको जो दुख पहुंचा है, किसी किस्म का डायलॉग करना चाहते हैं दहशतगर्दी के ऊपर, हम तैयार हैं। लेकिन मैं फिर से आपको कहूँगा कि इस वक्त बेटर सेंस शुड प्रिवेल, हमें बैठ के बातचीत से अपने मसले हल करने चाहिए।
भारतीय वायुसेना की जाबाजी और शौर्य का ही नतीजा है कि आज पाकिस्तान में पल रहे आतंकवाद को एक करारा जवाब मिला है, जिसके चलते पाकिस्तान भी दुनिया में बदनामी झेल रहा है, जबकि भारत ने शहीद जवानों का बदला 12 दिनों के अंदर एयर स्ट्राइक के जरिए ले लिया है।
India will live as one, India will work as one, India will grow as one, India will fight as one, India will win as one. हमारा देश नई नीति और नई रीति के साथ अपनी क्षमताओं का विस्तार करने में जुटा है। आज भारत आत्मविश्वास से भरा हुआ है। भारत का युवा आज उत्साह में है, ऊर्जा से परिपूर्ण है। युवाओं में कुछ कर गुजरने का नया विश्वास पैदा हुआ है।